Hey guys, what's up, this is Rahul here and welcome back to this channel with another video तो आज की इस वीडियो में आपको एक best launcher बताने वाला हूँ जो की Nova launcher बिलकुल भी नहीं है, कोई एक new launcher है and मैं सिर्फ आप से एक ही request है कि इस वीडियो को end तक जरू से देखना and इस चैनल को अभी के अभी subscribe कर लिजिए क्योंकि मैं इसा ही content आपके लिए लेकर आधा रहता हूँ So that रिवेश्टिंग यो टाइम, let's go for it तो इस launcher का नाम है Poco launcher and इस launcher को आप अभी play store से download नहीं कर सकते क्योंकि यह अभी available नहीं है क्योंकि यह सिर्फ अभी के अभी APK mirror websites पे available है तो APK mirror website का link मेरे description में दे दिया है and Google Drive का link मेरे description में दे दिया है तो वहां से जाके आप इस launcher को download कर सकते हैं तो इस launcher पर मैंने वीडियो इसलिए बना क्योंकि यह launcher मुझे काफी impressive लगा जो कि बहुत सारे new feature के साथ यह launcher आता है जो कि आपको पहले वाले launcher में देखने को नहीं मिलता है तो इस launcher में जो important and useful feature है तो मैं आपको कुछ अभी बताने वाला हूँ तो जैसे कि आप इस launcher का UI देखेंगे काफी simple है and जब हम इसको ऊपर swipe करते हैं तो यहाँ पे हमें all apps दिख जाते हैं जो कि आपके phone में सारे installed है और जब आप right swipe करते हो तो यहाँ पे आपको बहुत सारे category wise application मिल जाते हैं जैसे कि lifestyle, education हो गया, finance हो गया, social media हो गया आपको पहले से category wise मिल जाते हैं तो जब आप इहाँ पे ऊपर आते हो settings से option पे यहाँ पे आपको बहुत सारे option मिल जाते हैं customize करने के लिए यहाँ पे जो पहला option है जो कि आपको नोवा लॉंचर में देखने को मिलता था जहाँ पे आप अलग-अलग icon pack को आप try कर सकते हैं install करके तो अगला जो एक new feature है वो है group icon by color तो इस option को आप on कर लीजिए और जब आप menu पे आ जाते हैं तो आप नीचे देखें कुछ colors है और जब आप red color पे tap करते हो तो आपके phone में जो भी red color में application का icon है वो आपको दिख जाएगा तो वैसे ही यहाँ पे आप green, yellow, blue, black इसे ही category wise आप भी आपको एक new feature आपको देखने को मिल जाता है तो अगर आपको इस launcher में कोई भी application को hide करकर रखना है तो यहाँ पे आप home screen पर चले जाए और यहाँ पे आप home screen पर fresh hold करकर रखिये और यहाँ पे आपको settings में जाना है इसके बाद एक option है जो कि hide apps का इसको बस enable कर लिजिए तो यहाँ पे हमको यह fingerprint माँग रहा है तो यह आप fingerprint दे सकते हैं तो इसके बाद आप menu पे चले जाए और यहाँ पे आप left को दो बर swipe लगातार कीजिए तो यहाँ पे आपको एक hidden apps का folder दिख जाएगा तो यहाँ पे आप अपना new password एंटर कीजिए तो यहाँ पे हम इस उपर वाला icon पे ट्याप करके जो भी application आपको hide करना है यहाँ पे हम hide कर लेते हैं जैसे कि बहुत सारे application यहाँ पे select कर लेते हैं इसके बाद यहाँ पे हम उपर tick button पे click कर लेते हैं तो इसका बाद जैसे कि आप देख सकते हैं सारे application जो हमने select किये थे वह सारे hide हो चुके हैं तो अगर आपको उन सब application को use करना है तो left side दो बर कर लीजिए और यहाँ पे आपका password एंटर कर लीजिए फिर उसके बाद आप application को use कर सकते हैं तो यह launcher काफी fast and smooth है मैं आपको recommend करता हूँ कि इस launcher को आप एक बाद जरुर से try कीजिएगा तो इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आपके वीडियो अच्छा लगाएते इस वीडियो को like कर दीजिए और share कर दीजिए और हमारे चानल को subscribe करने को बिल्कुल नहीं भूला क्योंकि मैं ऐसे tips and tricks लेटेट वीडियो चे आपके सामें आता रहूंगा मिलते हैं आप से अगले वीडियो पर thanks for watching and peace out